पढ़ रहे हैं class 11th का एनसीईआरटी पाठ्यक्रम पर आधारित गणित की पुस्तक का अध्याय नंबर नौ, अनुक्रम व श्रेणी। बच्चों जस्ट पिछले वाले वीडियो में बच्चों मैंने तुम्हें क्या पढ़ाया, जस्ट इंट्रोडक्शन, यानी कि अनुक्रम व श्रेणी में हमने अंतर पढ़ा, अनुक्रम की परिभाषा पढ़ी, श्रेणी की परिभाषा पढ़ी, कि अनुक्रम पैटर्न फॉलो करता है, श्रेणी में गणितीय संक्रियाएं लगा देते हैं अनुक्रम के पदों के मध्य। तो आशा करता हूँ पहला वीडियो आपके समझ में आ गया। अब बच्चों ध्यान से देखो, पढ़ाने का तरीका मैथमेटिक्स में क्या होता है। मुझे पता है कि आपने पार्ट वन वीडियो देख लिया, मैं ऐसा मानकर मेरी एक्सप्लेनेशन दूंगा आगे इसमें जो भी मेरे काम आने वाली एक्सप्लेनेशंस। बात समझ में आ रही है? यानी मैंने मान लिया तुमने पार्ट वन वीडियो देख लिया, अब मुझे ये भी पता है मैंने कितना ज्ञान तुम्हें दे दिया, हम उसके आगे का ज्ञान तुम्हें देना शुरू करूंगा, क्योंकि क्योंकि बच्चों हमेशा जब तक पूरा चैप्टर चलेगा मैं जीरो से स्टार्ट नहीं कर सकता बार बार। मैं जीरो से लेकर दो तक की गिनती मैंने तुम्हें बता दी, अब वापस मुझे तीन से जीरो से दो तक बता दी, तीन से पांच तक बताने के लिए मुझे जीरो से पांच बताने की आवश्यकता नहीं है, मैं तीन से पांच ही बताऊंगा। तो कृपया पार्ट वन वीडियो पहले आप ढंग से देख लें, ना। बच्चों इसमें उदाहरण करते हैं। उदाहरण नंबर एक, दी गई परिभाषा के आधार पर निम्नलिखित प्रत्येक अनुक्रम के प्रथम तीन पद। बच्चों अनुक्रम का मतलब क्या होता है, कोई ना कोई पैटर्न फॉलो करेगा। तो बच्चों यहाँ पर n का मान एक रखो, ए एन से मतलब ए वन का मतलब होगा पहला पद, ए दो का मतलब दूसरा पद, तो n की जगह एक रख दो, एक रखेंगे तो बच्चों सात प्राप्त हो जाएगा। क्या सोचना, n की जगह दो रख दो, दो दूनी चार, चार और पांच नौ, n की जगह बच्चों तीन रख दो, तीन दूनी छह और पांच ग्यारह। तो देखो एक पैटर्न फॉलो हो रहा है ना, सात नौ ग्यारह, तो अनुक्रम क्या बन गया, सात नौ ग्यारह। आगे भी पूछ ले तो तेरह, आगे भी पूछ ले तो पंद्रह, इस तरह से चलता जाएगा ये। बस बना लिया अपन ने। हमारे प्रश्न ने केवल तीन पद के लिए बोला था, बहुत छोटी सी बात है ना। आगे बढ़ो। देखो बच्चों सॉल्यूशन भी टाइप्ड है, आपको एग्जाम में किस तरह से आपको लैंग्वेज रखनी पड़ेगी, क्योंकि मैं तुम्हें केवल न्यूमेरिकल स्टेप्स तुम्हें समझाऊंगा बच्चों। कोई भी न्यूमेरिकल स्टेप्स लिखने से पहले कुछ बातें हमें समझनी पड़ती है, या मैं तुम्हें बोल के समझाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ तो तुम मेरा बोला हुआ सुन पा रहे हो, मुझे देख भी पा रहे हो, बोर्ड पे लिखा हुआ भी देख पा रहे हो। एग्जामिनर केवल आपका लिखा हुआ देख पाएगा, उसको बिल्कुल मतलब नहीं है कि आपने मन में क्या सोचा। भाई आपने डायरेक्ट, अगर आप डायरेक्ट लिख दोगे यहाँ पे तो फिर क्या मजा आएगा, वहाँ पे शो करना पड़ेगा। कैसे, इस तरह से n का मान एक दो तीन रखने पर इस तरह से सब कुछ एक एक बात को तुम्हें एक्सप्लेन करके वहाँ पे लिखनी पड़ेगी। मैं तुम्हें न्यूमेरिकल स्टेप से समझाऊंगा। टाइप्ड सॉल्यूशन तुम्हें लैंग्वेज देखने के लिए, डिट्टो तुम्हें यहाँ से लैंग्वेज कॉपी नहीं करनी, तुम्हें भावनाएं लेनी है, यहाँ से केवल फील लेना है कि सर हाँ इस तरह से हमें, यानी कि एक एक बात को हमें वहाँ पे एक्सप्लेनेशन के रूप में लिखना पड़ेगा और सबको अपनी अपनी भाषा में लिखना है। बात समझ में आ गई? ठीक है, चलो आगे बढ़ो। इसी का दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है बच्चों, ए एन वही एन माइनस तीन बटा चार, तो एन का मान एक रखो बच्चों, एन का मान एक रखोगे तो ध्यान से देखो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का दो बटा चार, यानी कि पहला पद हमारे को मिल गया माइनस का एक बटा दो, ठीक है। दूसरा एन का मान दो रखो बच्चों तो माइनस का एक बटा चार, एन का मान तीन रखो, तीन में तीन किया तो जीरो, तो हमारे पास सीक्वेंस बच्चों क्या बनी, माइनस एक बटा दो अनुक्रम माइनस एक बटा चार जीरो, इस तरह से चलता जाएगा। बहुत आसान है, देखो आ जाओ, माइनस एक बटा दो, ठीक है, दूसरा माइनस एक बटा चार, तीसरा जीरो। यहाँ पे छोटी मोटी टाइपिंग मिस्टेक्स बच्चों तुम्हें मिलेगी, लेकिन मैंने तुम्हें बोला केवल यहाँ से तुम्हें ये लैंग्वेज की भावनाएं देखनी है, कॉपी नहीं करना, समझा तो मैंने तुम्हें दिया ही। तो यहाँ पे माइनस एक बटा दो, कोमा लगा के माइनस एक बटा चार और जीरो। एग्री? चलो उदाहरण नंबर दो क्या कह रहा है, एन माइनस वन गुणा टू माइनस एन गुणा थ्री प्लस एन द्वारा परिभाषित अनुक्रम का एनवा पद। बच्चों यहाँ पे एन नहीं है, ये पूछना चाह रहा है बीसवां पद ज्ञात करो, ठीक है। आपकी पाठ्यपुस्तक आपके पास, आप उसमें देखो आराम से। अच्छा कोई सा भी पद पूछ ले बच्चों, मेरा यहाँ पर ये समझाने से तात्पर्य है इसकी भावनाएं समझाना। वो पांचवा पद पूछ ले, सौवा पद पूछ ले, ग्यारहवा पद पूछ ले, उससे क्या फर्क पड़ता है। अगर सपोज करो इसने बीसवां पद पूछा है तो एन की जगह बीस रख दो, क्या सोचना है इसमें। तो ध्यान से देखो, बीस माइनस एक, ठीक है, दो माइनस बीस और तीन प्लस बीस। तो बच्चों कैलकुलेशन करते हैं, उन्नीस गुणा माइनस अठारह, ठीक है, गुणा बीस और तीन बच्चों कितना होता है, तेईस। अब मल्टीप्लीकेशन तो तुम कर लोगे ना, तो यहाँ पे आ जाओ, मैं इसी में तुम्हें दिखा देता हूँ। उन्नीस गुणा माइनस अठारह प्लस तेईस बच्चों गुणा करो, माइनस का सात हज़ार आठ सौ छियासठ हमें प्राप्त होता है। कर लोगे, बहुत आसान है। आगे बढ़ो, उदाहरण नंबर तीन बच्चों क्या कह रहा है, माना कि अनुक्रम निम्नलिखित रूप से परिभाषित है, ए वन का मान बच्चों एक है, पहले पद का एक दे दिया इसने, है ना। ये परिभाषित बच्चों ऐसे है, ए एन बराबर A N minus one plus दो, एन का मान दो या दो से ज्यादा है, तो अनुक्रम के प्रथम पांच पद ज्ञात कीजिए तथा संगत श्रेणी लिखिए। तो बच्चों ध्यान से देखो, आ जाओ मेरे साथ साथ। सबसे पहली बात, एन का मान एक रखने से कोई दिक्कत है नहीं, ए वन तो ऑलरेडी वन हमारे पास है। बच्चों एन का मान दो रखो, एन का मान दो यहाँ पे रखेंगे, देखो दो माइनस एक, एक प्लस दो, ध्यान से देखते हुए चलना, ए वन का मान एक है तो बच्चों एक और दो हमारे को क्या प्राप्त होता है बच्चों, तीन प्राप्त होता है। बात समझ में आ गई। चलो नेक्स्ट, एन का मान बच्चों तीन रखो, यहाँ पे तीन रखते हैं तो ये नीचे दो प्राप्त होता है, ये दो, ए टू का मान, अब देखो ये आएगा, इसकी सहायता यहाँ पर मिलेगी। ए टू का मान तीन है, तीन और दो बच्चों कितना आ गया, पाँच आ गया, सोचने की जरूरत नहीं है। अब तुम कुछ भी मत सोचो, देखो डायरेक्ट लिखो एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, इसी तरह से तुम आगे इसको बना लीजिएगा। देखो इसमें बिल्कुल लिया हुआ है एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, इस तरह से बनता जाएगा। कर लेंगे आराम से, बहुत आसान है। तो बच्चों इन्हीं उदाहरणों की सहायता से इसी तरह के प्रश्न तुम्हारी नौ पॉइंट एक प्रश्नमाला में, कृपया पहले से भी ट्राई करें, कोई भी अलग कॉन्सेप्ट वहाँ पर आने वाला नहीं है। आप ट्राई करेंगे और फिर आप आपके संतुष्टिकरण के लिए वीडियो देखेंगे तो बच्चों आपका मोटिवेशन बहुत बढ़ेगा।
लेकिन तुम डायरेक्ट यदि वीडियो देखोगे और ऐसे ऐसे मत लेना, अरे यार क्या है इसमें तो कुछ नहीं है, तो बहुत आसान है नौ पॉइंट एक। तो कुछ बच्चे ज़्यादा स्टाइल मारते हैं, अरे सर हम तो नौ पॉइंट दो से करेंगे, नौ पॉइंट तीन से करेंगे। नहीं बच्चों, बात चाहे बहुत आसान हो चाहे बहुत कठिन हो, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, मैथमेटिक्स में पेन चला के हमें सॉल्व करना ही करना है बच्चों, तभी तुम एग्जाम में कर पाओगे, वरना एग्जाम में तुम्हारे हाथ वाइब्रेट करेंगे। ठीक है, तो फटाफट से नौ पॉइंट एक कंप्लीट करो, फिर वीडियो देखना सॉल्यूशन के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नौ पॉइंट एक प्रश्नमाला के साथ। Bye bye.